आप सब अभी कह रहे थे, तमाम कम्युनल वायलेंस की बात कर रहे थे। मैं अनुराग भाई आपसे जानना चाह रहा हूं, आप देश के बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, मैं पहले से जानता हूं, आपके साथ ज्वाइन कर चुका हूं बहुत बार। साहब, ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि देश के प्रधानमंत्री आज हिंदू मुसलमान की बात कर रहे हैं, कम्युनल वायलेंस की बात कर रहे हैं?
हम्म हम्म।
अरे साहब, मणिपुर क्या इस देश का हिस्सा नहीं है? क्या सिर्फ बंगाल इस देश का हिस्सा है?
अरे हम बंगाल पर डिबेट लेके बैठे हैं, आप सब आप सब मणिपुर पर बात कर रहे हैं।
आप आ रहा हूं, अरे सर सुन ले, अरे सर सुनिए, अरे सर सुनिए,
मैं मैं मणिपुर पर भी हमने समय समय पर चर्चा की और आगे भी करेंगे अगर जरूरत पड़ी तो, लेकिन अभी पश्चिम बंगाल पर रहिए, मेरा निवेदन है।
नहीं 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 नहीं, समय समय पर चर्चा। और सर, सर अनुराग भाई, इतिहास इसलिए ही पढ़ाया जाता है ताकि भविष्य में वो गलतियां ना दोहराई जा सके।
हम्म हम्म हम्म।
इतिहास क्यों पढ़ाया जाता है? आखिर वो ऐतिहासिक गलती जो हुई है, क्या उसका चर्चा नहीं होगा?
तो भाई अमित शाह यही तो कह रहे हैं कि पश्चिम बंगाल में हिंसा जो है वो आम बात हो गई है।
क्या उसका जिक्र नहीं होगा? सर सर सर, अगर 46 से
हम Kashmir की तरह वहां पर भी शांति और अमन चैन ले आएंगे, वहां पर खुशहाल है, लेकिन यहां अभी बवाल है।
सर मेरी,
इसका मतलब यही तो है कि वो पश्चिम बंगाल में होने वाली हिंसा से परेशान है।
अब सर मुझे अनुराग भाई बोलने दे, 10 सेकंड मुझे भी दे, आपने लगातार 20 मिनट इन लोगों को दिया है।
बोलिए। हम्म
साहब, Kashmir में इतनी शांति है कि वहां ये चुनाव नहीं लड़ रहे और बंगाल में अशांति पैदा हो गई।
हम्म हम्म
अब आप देखिए सर, मणिपुर में ये पोजीशन है कि मणिपुर के मुख्यमंत्री लगातार धरना प्रदर्शन देते रहे दिल्ली में कि साहब मुझे मिल लिया जाए, मुलाकात कर लिया जाए, लेकिन हमारे देश के प्रधानमंत्री व्यस्त थे साहब, वो इस देश का हिस्सा ही नहीं मानते मणिपुर को। तो मैं कहना चाह रहा हूं कि देखिए तमाम बड़ी समस्याएं हैं और अब ये बेनकाब हो गए हैं।
हम्म
आज बीजेपी बेनकाब हो गई पूरी तरह से, क्योंकि वो कहते कुछ और है, करते कुछ और है। साहब, आज देश में बड़ी बड़ी समस्याएं हैं, बेरोजगारी चरम पर है। अभी साहब नौजवानों की बात चल रही थी, अनुराग भाई, इसी नौजवान ने आपकी सरकार बनाई थी, किसान ने सरकार बनाई थी, उसी किसान को भी आपने आतंकवादी कहा, खालिस्तानी कहा, पाकिस्तानी कहा, भूल गए आप।
हम्म ठीक है।
आप किसको कब क्या कह दें अपने निजी स्वार्थों के लिए कुछ नहीं कहा जा सकता।
हम्म
आप ही ने, यानी बीजेपी ने आरोप लगाया कि साहब ये पाकिस्तानी है, खालिस्तानी है, प्रमोट किए गए हैं।
हम्म
और उसके बाद क्या हुआ, 750 किसान शहीद हो गया, कोई पूछने वाला नहीं रहा, उन पर कील कांटे लगाए गए। भी लेटेस्ट जब फिर उन्होंने मांग दोहराया तो उनको किस तरह प्रताड़ित किया गया।
ठीक है, ठीक है,
सवाल इस बात का है कि आज देश में जो हालात हैं, इस हालात के लिए जिम्मेदार अगर है तो कोई बीजेपी है, क्योंकि इसने ख्वाब दिखाया था, वादे किए थे, आज वादा नहीं पूरा किया।
ठीक है। अजीज जी मैं लौटूंगा आपके पास, अजीज जी मैं लौटूंगा आपके पास। राजीव रंजन जी, शुभंकर भट्टाचार्य हो या अजीज जी हो, दोनों ही कहते हैं कि पश्चिम बंगाल में हिंदू मुस्लिम अगर करती है तो वो बीजेपी करती है, और यही दोनों नहीं कहते, Mamata Banerjee का भी बयान आ चुका है कि हम दुर्गा पूजा में भी जाते हैं, यानी हम देवी की पूजा भी करते हैं, पंडाल सजाते हैं, हम ईद भी मनाते हैं, इफ्तार में भी जाते हैं, और उन्होंने कहा है मैं चर्च में भी जाती हूं, चर्च में भी मैं जाती हूं। तो यहां पर तो हम सर्वधर्म सद्भाव की बात करते हैं, हिंदू मुसलमान तो बीजेपी करती है।
देखिए अनुराग जी, सबसे पहली बात तो यह है कि 1977 से लगातार सात बार 2011 तक लेफ्ट का शासन वहां रहा।
हम्म।
लेफ्ट भी इंडिया ब्लॉक का एक महत्वपूर्ण कंस्टिट्यूएंट है, उसके जितने पॉलिटिकल पार्टीज हैं लेफ्ट के वो सब इंडिया ब्लॉक के साथ है।
हम्म।
2011 से TMC का शासन है और बंगाल में हिंसा बदस्तूर जारी अगर रही है तो कहीं ना कहीं लेफ्ट के शासन से मुक्ति जनता इसीलिए चाहती थी <clears throat> कि वो परेशान थे, वहाँ अराजकता चरम पर थी और लोगों को Mamata Banerjee से ये उम्मीद थी कि वो उन्हें मुक्ति दिलाएंगी।
हम्म। हम्म।
लेकिन हिंसा और जो उनके जिंदगी की मुश्किलें थी वो TMC के दौर में और ज़्यादा बढ़ती चली गई।
हम्म।
अराजक तत्वों की समानांतर सरकारें सब जगह चल रही है। संदेश खाली तो बानगी है, पूरे पश्चिम बंगाल में कहीं भी कानून का शासन नहीं है।
हम्म। हम्म।
और ऐसे में केवल किसने क्या कहा,
नहीं, नहीं, संदेश खाली के लिए भी तो ममता ममता दीदी आरएसएस को जिम्मेदार बता चुकी हैं, आपने सुना होगा वो बयान।
अब देखिए राज्य के मुख्यमंत्री हैं, कानून व्यवस्था उनकी जिम्मेदारी है और इस जिम्मेदारी को अगर वो पूरा करने में सक्षम नहीं है तो कोई नैतिक अधिकार नहीं है उन्हें अपने पद पर बने रहने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये चुनाव का अवसर है और पहली बार ममता जी बैकफुट पर दिख रही हैं, पूरी तरह से बैकफुट पर दिख रही हैं।
मान्यवर, ऐसा ही कोई डायलॉग जरा मणिपुर के बारे में भी थोड़ा सा कभी दिया आपने राजीव भाई?
पहले तो शुभांकर भट्टाचार्य इस तरह के तरीके से मेरा ऐतराज है, मैंने आपको सुना है, आपको मेरी बात सुननी चाहिए, उसके बाद आप जवाब दीजिएगा। और सबसे पहली बात तो यह है कि लगातार, हाँ बोल देंगे, आपके निर्देश की जरूर मैं कोशिश करूंगा कि निर्देश का पालन कर सकूं।
नहीं, मैंने कहा दो दो शब्द बोल दीजिए मणिपुर के लिए, दो शब्द बोल दीजिए
अब आप थोड़ा धैर्य रखिए।
हम्म।
देखिए, सबसे पहली बात है, आज पश्चिम बंगाल में ये चुनाव में जो पूरी तरह से TMC के नेता बैकफुट पर क्यों दिख रहे हैं? अगर संदेश खाली में सब कुछ सही था तो शाहजहां शेख की गिरफ्तारी पश्चिम बंगाल पुलिस ने की है। उन्होंने काफी लंबा वक्त गवाया, लेकिन उन्होंने गिरफ्तारी की।
ना।
वह हथियारों की बरामदगी हुई और तमाम तरह के सवाल जो भी खड़े होते रहे, जिस तरह से ईडी की टीम के खिलाफ जो वहां कार्रवाई हुई या जो भी सेंट्रल एजेंसीज को लेकर के वहां कोहराम मचाने की कोशिश की है TMC की सरकार ने।
जी।
देखिए, दरअसल इंडिया के अंदर भी Mamata Banerjee के शासन को लेकर कई तरह के वहां सवाल हैं और जो अलग-अलग ये सब लड़ रहे हैं उसकी वजह यही है कि Mamata Banerjee के शासन की शैली को इंडिया के साथी भी स्वीकार नहीं कर रहे हैं।
झूठ पर झूठ।
लेकिन चूंकि ये बिखर रहा गठबंधन है या बिखर गया गठबंधन है, बस केवल जनादेश की प्रतीक्षा है और इतना तय है बंगाल की जनता कई ऐसे जो हिंसा और आतंकवाद को लेकर के जो भी बातें कही जाए, इतना समृद्ध इतिहास है पश्चिम बंगाल का या बंगाल का।
हम्म। ठीक है।
बंगाल ने रविन्द्रनाथ टैगोर को भी दिया और नजरुल इस्लाम को भी दिया।
हम्म।
बंगाल से खुदीराम बोस से लेकर हिंदुस्तान की आज़ादी और मां भारती को गुलामी की बेड़ियों से आज़ादी दिलाने के लिए असंख्य शहीदों की कुर्बानियां हैं।
हम्म।
लेकिन आज का बंगाल जिस तरह से अराजकता के दौर से जूझ रहा है, निसंदेह बंगाल की जनता अपनी विरासत और अपने स्वर्णिम इतिहास की रक्षा करना चाहेगी और मुक्ति चाहेगी, इसलिए कि ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस की धरती है।
हम्म। ठीक है, ठीक है। शुभंकर भट्टाचार्य जी, राजीव रंजन साफ तौर पर कह रहे हैं कि कानून व्यवस्था एक मुख्यमंत्री के हवाले होती है प्रदेश की। Mamata Banerjee अगर उसमें फेल हैं तो इस्तीफा क्यों नहीं दे देती हैं?
ये बात मैंने इसीलिए कहा, उन्होंने मेरी एक बात, उन्होंने कहा कि मैं इस निर्देश को ज़रूर रखूँगा, लेकिन उनके मुंह से दो शब्द मणिपुर के लोगों के लिए नहीं निकला।
हम्म।
छोड़ दीजिए मणिपुर को, वो भी मैं कहता हूँ छोड़ दीजिए। कम से कम एक बात बता दूं, उन्होंने दो बातें यहाँ पे झूठ यहाँ पे रख दी। पहली बात, जब इन्होंने कहा कि आ, शेख शाहजहां को तो वहां पे जो गिरफ्तारी हुई और ये सब बंगाल की पुलिस ने, जी नहीं, इसका तो आप लोग अपना पीठ थपथपा रहे हैं, आप अपना पीठ थपथपा रहे हैं कि भाई हमने शेख शाहजहां को पचपन दिन के बाद हमने हिरासत में लिया, हमने ये किया, हमने वहां से जो अस्त्र शस्त्र पकड़ा।
हम्म।
तो मैं आपको बता दूं, अस्त्र शस्त्र जो पकड़ा वो अभी फिर से मैटर सुप्रीम कोर्ट के पास फिर से गया है कि बिना प्रोटोकॉल फॉलो किए हुए आपके केंद्रीय एजेंसीज ने किया। अब वो मैटर इस समय दैट इज ड्यू जुरिस्डिक्शन पड़ा हुआ है, तो इसलिए मैं उसके बारे में बात नहीं करना चाहूंगा।
हम्म।
उसके आगे भी मैं बता दूं, जो दो महिलाओं को जिनको आप लोगों ने लिखा पढ़ा के समझा के और मनरेगा का जिसको आपने किसी को नहीं बांटा, उनको उसका पूरा लालच देके पैसा देके लिखवाया था, उन्होंने खुद जाके स्वीकार कर लिया, उन्होंने स्वीकार कर लिया।
ठीक है, आप हम्म।
तो अब तो शर्म कर लीजिए, अब तो कहिए कि झूठ फैला के आप लोग चुनाव जीतना चाहते हैं।
हम्म।
हर जगह आपने लोगों को फ्रेम किया और जिन नेताओं को फ्रेम करते हैं वो कहीं गलती से आपके पाले में आ गए, तो आपने तो बाहें खुली रखी हैं कि साहब आ जाइए, आपकी सफाई का जो जिम्मेदारी है वो हम लेते हैं।
नहीं तो क्या इतना मुश्किल है पश्चिम बंगाल की कानून व्यवस्था संभालना Mamata Banerjee के लिए?
किसका नाम लूं साहब जो आपके साथ जाए तो। और मजे की बात बता दूं, ना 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 अनुराग भाई एक छोटी सी बात, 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 मैं एक छोटी सी बात करके रखना चाहता हूं।
शुभंकर भट्टाचार्य जी सवाल पर आ जाते हैं ना। हाँ, छोटी छोटी करके बहुत सारी बेकार की बातें हो जाती हैं।
अनुराग भाई एक भाई एक छोटी सी बंगाल, आप ही बंगाली के ऊपर मैं बात करता हूं, छोटी सी बात रख लीजिए।
जी। हम्म।
अर्जुन सिंह, ठीक, अभी बैरकपुर से आपके लिए खड़े हुए हैं।
हम्म।
अर्जुन सिंह साहब जो हैं वो पहले हमारे साथ थे, फिर छोड़ के बीजेपी में चले, जब हमारे साथ थे तो उनको कहता था बहुत बड़े गुंडा है, फिर वो जो है बीजेपी में चले गए, साफ हो गए, सारे केसेस साफ हो गए, वापस वो TMC में आ गए थे, फिर बात वहीं पे शुरुआत हो गई, अब वापस वहीं पे खड़े हो जा रहे।
हम्म।
कितनी बार पलटी खाई जरा बताएं, जरा प्लीज अपना न्यूज उठा के देख लीजिए, केस कितनी बार खोले जा रहे, कितनी बार बंद किए जा रहे हैं, अभी भी समझाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
चलिए अब सवाल पर आ जाते हैं कि क्या Mamata Banerjee सक्षम नहीं है क्या कानून व्यवस्था संभालने में, जो हिंसा का दौर लगातार जारी रहता है? मतलब अगर हम नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के आंकड़ों की भी बात करें तो वो रिकॉर्ड के ब्यूरो के आंकड़े भी यही कहते हैं कि भाई देश भर में जहां भी जिस राज्य में भी चुनाव होता है छिटपुट हिंसा वहां पर होती है, लेकिन तमाम हिंसा में सबसे ज्यादा प्रतिशत जो है वो पश्चिम बंगाल का है हिंसा के मामले में। ऐसे में तो मौजूदा सरकार का फेलियर ही सामने आएगा ना सर।
मैं जवाब दूं ये सवाल मुझसे,
जी भट्टाचार्य जी।
इसका जवाब मैं दूं?
जी
जी जी, मैं आपको बता दूं कि पश्चिम बंगाल में अगर जिसको कहते हैं ना कि अगर उसका नेगेटिव प्रोपोगंडा अगर ना किया जाए, तो अगर मैं उसको मैं साफ तरीके से बता दूं कि बंगाल में ये कहिए कि ममता दीदी की सरकार है तो शायद कंट्रोल में है, नहीं तो पूरा साजिश उसको मणिपुर बनाने का था। और ये इतिहास है कि साहब पहले दंगे हुए, जिस भी प्रदेश में बीजेपी आई वहां पहले दंगे के माध्यम से ही आई, चाहे वो यूपी ले लीजिए, खून खराबे का वो दौर वो किसी ने सोचा नहीं होगा शायद, मतलब इतिहास में हमारे स्वतंत्रता के बाद इतना बड़ा जो जो
हम्म यूपी में कौन सा दंगा हुआ योगी के आने से पहले? शुभंकर जी याद दिलाइए जरा।
क्यों आप भूल गए जो बाबरी मस्जिद का जो ढहाने का जो पूरा जो हुआ था, कितने लोग मारे गए, कितने लोग मारे गए थे?
मैं योगी जी मैं मैं योगी आदित्यनाथ के मुख्यमंत्री बनने से पहले की बात कर रहा हूं।
आप इसको कह लेंगे, मैं मैं बीजेपी की बात कर रहा हूं, मैंने मैंने तो नेता विशेष पर बात ही नहीं की, मैं तो यहाँ पे कह रहा हूं कि बीजेपी जहां पे भी उन्होंने अपनी स्टैंड बनाई, जिस प्रदेश में स्टैंड बनाई, वहां पे बिना बिना किसी दंगे के आई नहीं,
नहीं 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 नहीं, मैं तो बीजेपी की बात कर रहा हूं। बीजेपी की सरकार भी तो यूपी में बड़े दिनों बाद आई, सालों के बाद आई। हाँ। हम्म
वहां बिना किसी दंगे के आई नहीं।
हम्म
कौन सा ऐसा प्रदेश है जहां पे कोई ना कोई उनके इतिहास में कोई ना कोई खूनी अगर ऐसा दंगा साथ में नहीं रहा, आप मुझे बता दें।
हम्म
क्या आप मना कर देंगे कि भैया गुजरात में कोई खूनी दंगा कभी नहीं हुआ?
हम्म
क्या आप कहेंगे कि भाई यूपी में कभी कोई खूनी दंगा नहीं हुआ?
हम्म
क्या मणिपुर की हालत हम लोग नहीं देख रहे हैं?
हम्म
तो सवाल तो ये बनेगा, और सवाल उठने से इतना ज्यादा जो चोट आप बार बार कहते हैं कि वहां पे TMC के दर से सबसे ज्यादा किसके साथ हो रहा है, कब जाके आप मुझे पूरा इतिहास उठा के दिखाइए बंगाल में कब हिंदू मुस्लिम हुआ, कब हुआ, आप मुझे बताइए।
हम्म तो मतलब सीधा सीधा आरोप आप ममता बनर्जी की लाइन पर चलते हुए यही लगा रहे हैं कि बीजेपी दंगे करवाती है। Mamata Banerjee भी यही कहती हैं, जफर इस्लाम, कि भारतीय जनता पार्टी दंगे कराती है। उन्होंने साफ तौर पर रामनवमी पर जो हिंसा हुई थी उस पर भी कहा था कि क्या जरूरत थी जुलूस में तलवारें लेकर के निकलने की।
Zee News.